नमस्कार, मैं हूं Abhishek Tyagi. BCCI ने विदेशी खिलाड़ियों पर लगाम लगा दी है। बड़े फुदकते थे जब आईपीएल में आते थे, बड़ी छलांग लगाते थे, बेचारे धोखा दे के चले जाते थे, आईपीएल के मालिक बेचारे रोते हुए रह जाते थे। लेकिन अब बीसीसीआई ने एक ऐसा नियम बना दिया जिस नियम के बाद अब विदेशी खिलाड़ी फुदकेंगे नहीं, अब अपना, अपनी मनमर्जी नहीं चला पाएंगे। अब पूरी जानकारी क्या है वो मैं आप लोगों को बता देता हूं, क्योंकि, अ, ipl 2025 से पहले बीसीसीआई ने कई सारे नियम बनाए हैं, आठ नियम बनाए। उन आठ नियमों में तस्वीर साफ कर दी है बीसीसीआई ने कि भाई साहब विदेशी खिलाड़ियों लगाम में रहो, अपने औकात में रहो। यह विदेशी खिलाड़ियों को बीसीसीआई ने साफ तौर पर बता दिया। अब क्या है पूरी जानकारी एक बार देख लीजिए। यदि थोड़ा गौर से सुनिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत जरूरी है, विदेशी खिलाड़ियों को का नियम क्या है वो जरा जानना जरूरी है। यदि 2025 की नीलामी में किसी भारतीय खिलाड़ी के लिए उच्चतम बोली 16 करोड़ रुपए है तो 2026 की नीलामी में, थोड़ा गौर से समझिएगा, 2026 की नीलामी में कोई भी विदेशी खिलाड़ी 16 करोड़ से अधिक प्राप्त नहीं कर सकता है। ले लो, ले लो रकम, ले लो पैसा। अगर 2025 की नीलामी में कोई भारतीय खिलाड़ी 16 करोड़ रुपए में बिकता है, थोड़ा गौर से फरमाइएगा, मतलब बहुत अच्छे नियम बनाए, ये नियम मुझे सबसे पसंद है। बीसीसीआई ने जो लगाम लगाई ना, ये मुझे सबसे अच्छा पसंद आया कि अगर 2025 की नीलामी में किसी भारतीय खिलाड़ी के लिए 16 करोड़ रुपए की सबसे ज्यादा बोला लग-, बोली लगती है तो 2026 की नीलामी में कोई भी विदेशी खिलाड़ी 16 करोड़ रुपए से ज्यादा प्राप्त नहीं कर पाएगा। आ, भाई साहब बाबा जी का ठुल्लू, अब नहीं मिलेगा इतना ज्यादा रुपया। अब दूसरा समझ लीजिए, इसी तरीके से यदि कोई भारतीय इस नीलामी में 18 करोड़ से अधिक में जाता है तो अगली नीलामी में किसी विदेशी खिलाड़ी को अधिकतम 18 करोड़ ही मिल सकते हैं। अब यहां पर पता है नियम क्यों बनाया गया? अब हमारे जसप्रीत बुमराह दुनिया के सबसे बड़े गेंदबाज, कितने मिलते हैं? थोड़े से रुपया। और मिचेल स्टार्क कितने रुपया ले गए? 24 करोड़ रुपया। क्यों भैया, हमारे बुमराह से बढ़िया हो क्या तुम? हमारे बाकी गेंदबाजों से क्या आप बढ़िया हो? आप क्यों इतने 24 करोड़ रुपए ले जाते हो? हमारे तो पे-, खिलाड़ी बेचारे बारह बारह चौदह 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 करोड़ रुपए में पूरा सीजन खेलते हैं। बेन स्टोक्स को इतना रुपया दे दिया, एक मैच खेला, एक विकेट चटकाया, विकेट चटकाया, एक रन बनाया, एक मैच खेला, एक रन बनाया, विकेट कोई चटकाया नहीं, और रकम मिली थी कितनी आपको पता है ना। तो भाई साहब ये हालात हैं, विदेशी खिलाड़ी आते हैं, बड़ी हवा बनाते हैं और पैसा लूट कर ले जाते हैं, भारतीय खिलाड़ी कुछ नहीं मिलता। अब तीसरा नियम जो बहुत जरूरी है आपको जानना, यदि कोई विदेशी 25 करोड़ रुपए में बिकता है, यह है असली असली जो जूस है ना वो जूस ही है। यदि कोई विदेशी 25 करोड़ रुपए में बिकता है तो शेष 7 करोड़, यहां पर समझिएगा, मतलब 25 करोड़ रुपए में बिक गया कोई विदेशी और भारतीय खिलाड़ी की जो कीमत है वो समझ लो आप 18 करोड़ है और 25 में बिक गया तो 7 करोड़ रुपए ज्यादा मिल गए। ये समझिए ना, 18 करोड़ अगर भारतीय खिलाड़ी की अधिकतम सीमा है और कोई विदेशी 25 में बिक गया तो 7 करोड़ रुपए ज्यादा मिले, तो जो शेष 7 करोड़ या 9 करोड़, मतलब जितने भी भारतीय खिलाड़ी से ज्यादा रुपए मिलेंगे वो खिलाड़ियों के कल्याण के लिए बीसीसीआई छीन लेगी, ले लेगी। भैया जो ज्यादा रुपया मुझे दो, ये अपने घर नहीं ले जा पाओगे, तो उसे समाज कल्याण में खर्च कर दिया जाएगा। मतलब अब यह है कि विदेशियों अपनी अकल ठिकाने लगा लो, अब जो भारत का पैसा है वो भारत में ही रहेगा, भारतीय खिलाड़ियों पर खर्च होगा, भारतीय खिलाड़ियों के उत्थान में खर्च होगा। अब विदेशी खिलाड़ियों पर पैसा बरसना बंद हो जाएगा। यह बीसीसीआई का नियम मुझे सबसे पसंद आया है। आपका इस नियम पर क्या कहना है कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए ताकि इंफॉर्मेशन ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच जाए। Thank you very much.